Hello everyone, welcome back to my YouTube channel science learning academy. मैं हूं आपके एजुकेटर Neha Saini. आज मैं बात करने वाली हूं आपके साथ potential energy के बारे में, ठीक है। इसके साथ साथ इसको कैसे एक्सप्रेस करते हैं उसको भी मैं इसी वीडियो के अंदर कवर करूंगी। इससे पहले मैं काइनेटिक एनर्जी और how to express kinetic energy, ये दोनों वीडियोस मैं बना चुकी हूँ। दोनों वीडियोस आपको आई बटन पे मिल जाएगी। तो अगर आपको पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और लोगों तक शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करके ज़रूर जाना, ठीक है। तो potential energy क्या होती है, मैंने पिछली क्लास में एक कहानी सुनाई थी। कौन सी कहानी, कैसी कहानी भाई? कहानी सुनाई थी, एक डैम है, ठीक है, उसके अंदर आपका पानी स्टोर्ड है। तो जब ये पानी जब तक स्टोर्ड है तो इसके अंदर कौन सी एनर्जी है, इसके अंदर है आपकी potential energy. जब ये पानी मूव करने लगता है तब ये किस में चेंज हो जाता है, काइनेटिक एनर्जी में, ठीक है। और जब ये पानी आपके टरबाइन पे गिरता है, ठीक है, उस पंखे को घुमाता है, तो ये किसके अंदर चेंज हो जाता है, आपके इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर, ठीक है। ये कहानी मैंने आपको बनाई बताई थी जिसकी वजह से एक फॉर्म ऑफ एनर्जी दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी के अंदर चेंज हो रही है और इलेक्ट्रिसिटी का क्रिएशन कर रही है, ठीक है। अब बात आती है कि इस कहानी का potential energy से क्या मतलब। Potential energy से मतलब है भाई, ठीक है, potential energy का मतलब क्या होता है, ऐसी एनर्जी जो कि कोई ऑब्जेक्ट पोजेस करके रखता है बाय चेंज इट्स पोजीशन, ठीक है, इसकी शेप, उसकी कॉन्फ़िगरेशन के टाइम पे। क्या मतलब है इन चीज़ों का, ठीक है, समझो। ये अर्थ है, ठीक है, इस अर्थ पे ये एक इंसान खड़ा है, ठीक है, ये भला मानुस यहाँ खड़ा है, ओके। तो जब आप यहाँ से यहाँ देखते हो अर्थ पे क्या लगता है आपका, जो एक्सीलेशन ड्यू टू ग्रेविटी है वो किसके इक्वल है, force is equal to mass into acceleration के, ठीक है। लेकिन अब ये क्या अर्थ से कुछ हाइट पे खड़ा हुआ है, तो यहाँ पे आपकी कौन सी एनर्जी यूज होगी, वो एनर्जी आपकी potential energy m is equal to G into H, ठीक है, m is equal to G into H के क्या होगी, इक्वल होगी, ठीक है। अब समझते हैं, बात को समझते हैं, बात को समझने की कोशिश करना कि potential energy वो एनर्जी होती है, the energy possessed by an object by virtue of its position, शेप और कॉन्फ़िगरेशन, यानी कि उसकी पोजीशन की चेंज होने की वजह से, शेप की चेंज होने की वजह से, कॉन्फ़िगरेशन की चेंज होने की वजह से जो एनर्जी बन रही है, जो एनर्जी पजेस हो रही है, वो होती है आपकी potential energy. ठीक है, ये देखो, ये एक स्प्रिंग है, ठीक है। अब ये स्प्रिंग आपको दो उसमें दिख रहा होगा। जब मैं इस स्प्रिंग को कॉन्ट्रैक्ट करती हूँ और जब मैं स्प्रिंग को खींचती हूँ, ठीक है, स्ट्रेच करती हूँ और कंप्रेस करती हूँ, ये मैं स्ट्रेच कर रही हूँ, ये मैं कंप्रेस कर रही हूँ, ठीक है। जब मैं स्ट्रेच एंड कंप्रेस का जो प्रोसेस करती हूँ उस टाइम पे जो आपका ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है, जो ये आपकी शेप्स चेंज हो रही है, ये जो स्प्रिंग की जो शेप्स हैं चेंज हो रही है, ठीक है, ये आपकी कौन सी एनर्जी या कौन सा काम लेकर के चेंज हो रही है। देखो, जब भी किसी की शेप चेंज हो रही है, ये जो स्प्रिंग दिया गया है, ठीक है, इसको पहले केस में कंप्रेस किया गया, दूसरे में इसको स्ट्रेच किया गया, ठीक है। तो जब भी किसी भी स्प्रिंग या किसी भी ऐसे ऑब्जेक्ट की पोजीशंस या फिर आपका जो स्ट्रेच और कंप्रेस वाला जो ये प्रोसेस है, ठीक है, ये किस वजह से हो रहा है, ये हो रहा है आपके किसी वर्क डन की वजह से, ठीक है। तो जब जो वर्क डन है वो स्टोर्ड रहता है in the form of energy, ठीक है, किस एनर्जी की फॉर्म में स्टोर्ड रहेगा इस कंप्रेस और स्ट्रेच के अंदर, वो रहता है आपके potential energy की फॉर्म में, ठीक है। जब ये भी तो कुछ काम हो रहा है ना, ठीक है, काम का मतलब ये थोड़ी ना कि जब आप एक जगह से दूसरी जगह पे कोई चीज़ डिप्ले डिस्प्लेस कर रहे हो तभी आप काम कह रहे हो। ये जो तार है, ठीक है, ये भी तो अपनी जो पोजीशन है, अपनी जो शेप है उसको चेंज कर रहा है। यहाँ पे क्या कर रहा है, कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, और यहाँ पे क्या हो रहा है, स्ट्रेच हो रहा है, ठीक है। तो ये भी क्या एक तरह का वर्क डन है। तो ये जो वर्क डन जो स्टोर्ड है, किस फॉर्म में स्टोर्ड है, ये जो काम है ये स्टोर्ड है आपके किस स्प्रिंग के अंदर, किस फॉर्म में, ये potential energy की फॉर्म में स्टोर्ड है, ठीक है। तो potential energy आपकी क्या रहती है, स्टोर्ड एनर्जी होती है, जो कि आपके पोजीशन चेंज करने पे, शेप चेंज करने पे या कॉन्फ़िगरेशन चेंज होने पे किसी ऑब्जेक्ट की उस टाइम पे जो एनर्जी उसके अंदर रहती है उसको हम बोलते हैं potential energy, ठीक है। एक और एग्जांपल समझिए, जब आप तीर छोड़ते हो, ठीक है, वो जो तीर कमान से आप छोड़ रहे हो, ठीक है, उसको जो आप स्ट्रेच कर रहे हो, पहले आप तीर लोगे, ये देखो ये धनुष है, ठीक है, इस धनुष में हाथ तीर लगाओगे, इसको पीछे की तरफ स्ट्रेच करोगे, फिर जब जाके इसको आप छोड़ोगे तो ये जो पूरी एनर्जी, ये क्या है, ये भी जो एनर्जी है वो किस फॉर्म में आपको दिखेगी, वो आपको दिखेगी potential energy की फॉर्म में, ठीक है। ये जो काम है वो किस फॉर्म में आपका इस, आपको दिख रहा है, उस काम के अंदर जो एनर्जी स्टोर्ड है वो किस फॉर्म में है, वो आपकी potential energy के फॉर्म में है, ठीक है। अब कोई पर्सन है, ये बिल्डिंग है, ठीक है, ये बिल्डिंग पे ये पर्सन यहाँ पे खड़ा हुआ है, तो जब ये कुछ हाइट पे खड़ा हुआ है, ठीक है, तो ये जो एनर्जी इसके पास है उस टाइम पे, ये है आपकी potential energy. और जब ये जो पर्सन है वो नीचे गिरेगा, ठीक है, तो ये जो potential energy है वो किस में चेंज हो जाएगी, मूविंग। यहाँ पे ये खड़ा है, ठीक है, यहाँ पे जो एनर्जी है वो स्टोर्ड फॉर्म में है, तो वो क्या है, potential energy. और जब यही एनर्जी किस में आ जाएगी, मूविंग में आ जाएगी, motion में आ जाएगी, तो यही एनर्जी चेंज हो जाएगी किस में, काइनेटिक एनर्जी में। समझ में आ रहा है थोड़ा बहुत? यानी कि वो एनर्जी जो किसी ऑब्जेक्ट की शेप, पोजीशन और कॉन्फ़िगरेशन की वजह से आती है, ठीक है, वो है आपकी potential energy, ठीक है। जो ये स्ट्रेच और कॉन्ट्रैक्ट का जो कॉन्सेप्ट है किसी भी स्प्रिंग का, उसके अंदर जो एनर्जी आपको दिखाई देगी, जो काम आपका स्टोर्ड है in the form of energy, वो किस फॉर्म में है, potential energy की फॉर्म में है, वो उसका potential energy है, ठीक है। और जब यही एनर्जी, क्योंकि आपकी जो potential energy होती है वो आपकी स्टोर्ड एनर्जी रहती है, ठीक है, वो क्या है, स्टोर्ड एनर्जी है, ओके। ये जो स्प्रिंग के अंदर ये जो आप कॉन्ट्रैक्शन और आपका स्ट्रेचिंग कर पा रहे हो, ये इसी एनर्जी, इसी की वजह से कर पा रहे हो, potential energy की वजह से, ठीक है। वो जो डैम के अंदर जो पानी स्टोर्ड है उसकी एनर्जी किस फॉर्म में, स्टोर्ड फॉर्म में है, कौन सी एनर्जी कंटेन कर रहा है, potential energy कंटेन कर रहा है, ठीक है। कोई, कोई पत्थर अगर माउंटेन पे रखा गया है, ठीक है, क्योंकि उसकी पोजीशन चेंज हो गई है, ये जो माउंटेन पे ये जो पत्थर रखा गया है, ये जो इस माउंटेन के ऊपर ये जो पत्थर यहाँ पे है, ठीक है, इसके अंदर कौन सी एनर्जी देखने के लिए मिलेगी आपको, potential energy देखने के लिए मिलेगी, ठीक है। अगर आप देखते हो कोई पर्सन छत पे खड़ा हुआ है एक बॉल लेकर के, ठीक है, तो जब तक वो बॉल छत पर है, उसके हाथ में है, तब तक उसके पास कौन सी एनर्जी है, स्टोर्ड फॉर्म में potential energy है। लेकिन जैसे ही वो potential energy, जैसे ही वो आपकी बॉल है, वो, वो पर्सन क्या करेगा, नीचे फेंकेगा, तो यही potential energy किस में चेंज हो जाएगी, आपकी काइनेटिक एनर्जी के अंदर चेंज हो जाएगी। अब देख लेते हैं कि कैसे हम एक्सप्रेस करते हैं आपकी potential energy को, ठीक है। मान लो ये आपकी क्या है, एक मास एम की बॉल थी, ये कुछ हाइट पर है, ठीक है, और ये आपका क्या है, ग्राउंड है। तो जब ये जो बॉल है, ठीक है, जब आप इसके अंदर एनर्जी निकालते हो तो जब कोई काम, ये जो अर्थ है आपकी, ठीक है, जब कोई काम अर्थ की ग्रेविटी के अगेंस्ट जा कर के एक सर्टेन हाइट पे किया जाता है, ठीक है, वो क्या पोजेस करता है, वो potential energy पोजेस करता है, ठीक है। तो आप इसमें potential energy कैसे निकालोगे? potential energy निकालोगे क्योंकि जब ये जो बॉल है, ठीक है, इसने कुछ ना कुछ ये ग्राउंड से कहाँ गई है, ग्राउंड से ये ऊपर गई है, ठीक है, ये ग्राउंड है, ये एच हाइट पे यहाँ पे रखी गई है, आप नीचे खड़े, आपका ये घर है, ठीक है, ये आपका घर है, आप घर की सबसे टॉप वाली लेयर पे खड़े हुए हो, ठीक है, सबसे टॉप आप खड़े हुए हो यहाँ पर, तो आपके पास उस टाइम पे जो वर्क डन है, जो स्टोर्ड एनर्जी है, वो किस फॉर्म में है, potential energy की फॉर्म में है, ठीक है। तो इसमें जो फोर्स होगी वो किसके इक्वल होगी, आपके एम जी के इक्वल होगी, ठीक है। तो क्योंकि आपने क्या किया, इस बॉल को यहाँ से यहाँ लेकर के आए हो, ठीक है। अब ये क्या है आपका force into mass into acceleration due to gravity, ठीक है। तो यहाँ पे जो यहाँ से ये बॉल यहाँ से लेकर के यहाँ से जो डिस्प्लेस हुई है, तो वर्क डन जो होता है एफ इंटू एस के इक्वल होता है, ठीक है। और इसमें फोर्स किसके इक्वल है, एम जी के इक्वल है, और एस किसके इक्वल है, आपके एच के इक्वल है। तो क्या निकलेगा, potential energy is equal to M G H. Potential energy किसके इक्वल होती है, mass into acceleration into acceleration due to gravity into height, ठीक है। यानी कि अगर आप potential energy को निकालोगे तो potential energy तीन चीज़ों पे डिपेंड करती है, ठीक है, एम जी एंड एच पर, ओके। आई चीज़ समझ में? सो, अगर ये चीज़ क्लियर हुई है, आपको पसंद आई है सेशन, ठीक है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और और लोगों तक भी पहुंचाइए, ठीक है। इसके साथ साथ मैं biology के जो कोर्स है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट करा चुकी हूँ, और आपका जो class9 के जो biology के जो एन सी ई आर टी है उसको भी मैं पढ़ा रही हूँ स्टडी विद मी सेशंस में, ठीक है। लाइव एन सी ई आर टी जिसमें हम पढ़ते हैं, चैप्टर चल रहा है अभी आपका टिश्यू, ठीक है। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। अच्छा, इसकी यूनिट क्या होगी, potential energy किस में मेज़र की जाती है? Potential energy आपकी जो मेज़र की जाती है वो मेज़र की जाती है जूल में, ठीक है। किस में मेज़र की जाती है, जूल में।
चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। So if you like it तो please like share subscribe ज़रूर कीजिए। So bye bye everyone, thanks for joining.